नमस्कार डीवी न्यूज में आपका सुवागत है गाजियाबाद के साहिबाबाद में इसाई धर्म से लोगों को जोडनी के लिए एक घर में प्राथना सभा हो रही थी उसमें लोगों को पैसे का प्रलोभन भी दिया जा रहा था इस मामले में पुलिस से शिकायत की गई और पुलिस ने F.I.R. दर्ज करते हुए 15 महिला एवं पुलिशों को गिरफतार किया है आरोप है कि प्राथना सभा के बहाने हिंदू लोगों को धर्मांतरन के लिए ये लोग बहला फुसला रहे थे पुलिस ने इनके कबजे से एक गिटार, पांच वाइबल, दो गीत की पवित्र पुस्तके आदी सामान वरामत किया है मिली जानकारी के मुताबिक गाजियाबाद के साहिबाबाद इलाके के करहेडा गाउं में एक प्राथना सभा का आयोजन किया गया था ये प्राथना सभा 17 सितंबर के शाम 4 बजे गाउं के दिनेश के घर में हुई थी इस सभा में उसमें तमाम गाउं के लोगों को बुलाया हुआ था इसी सभा में सुभास के परिवार को भी बुलाये गया था वहाँ पर कुछ महिला पुरुष बैठे हुए थे जो इसाई धर्म के बारे में बता रहे थे और ये भी कह रहे थे कि अगर वे इसाई धर्म अपना लेते हैं तो उन्हें पैसे भी दिये जाएंगे